गाइज ये क्वेश्चन था JEE Main 2023 का, और यहाँ पे इसने एक्सपोनेंशियल सीरीज के जो एक्सपेंशन है उसका रिजल्ट है उसको यूटिलाइज किया। Sum of summation of n equals to one to infinite two n square plus three n plus four divided by factorial two n, ये वैल्यू उसको सम निकालना था और ये चार ऑप्शन दे रखे थे। First of February evening session का ये क्वेश्चन है और देखिए पूरा एक्सपोनेंशियल सीरीज का एक्सपेंशन और उसके रिजल्ट को हम कैसे यूटिलाइज करते हैं ये सवाल में था। आप इसको एक काम करोगे कि जब समीशन की बात आती है तो पहले हम ये क्यों हम ऐसा बोल रहे हैं कि ये एक्सपोनेंशियल सीरीज जाएगी, अगर इसको आप देखेंगे तो फैक्टोरियल के साथ में पहले तो उसको सेपरेट करना ही करना है, ठीक है ना, वो आप देख लेते हैं। पहले हम ये चेक करते हैं, सपोज हमें नहीं मालूम है कि किस तरह से वर्कआउट होगा, तो आप एक काम करोगे कि इसके जो फैक्टोरियल्स हैं two n two n minus one बनाएगा और यहाँ जो एन स्क्वायर वाला है उस पर टू एन स्क्वायर लिखा हुआ है, तो मुझे यहाँ पे पहले क्या करना पड़ेगा, टू एन और टू एन माइनस वन उसको हम फैक्टर को ओपन कर देंगे और उसमें कैंसलाइजेशन हो जाएगी, तो एक सिंगल यहाँ बचने वाला है। तो क्या मैं पहले टू से डिवाइड करके टू से इंटरनली मल्टीप्लाई कर देता हूँ इसको, four n square plus six n plus eight हो गया डिवाइड, ठीक है। और इसको हम एक काम करेंगे, टू एन फैक्टोरियल है एज इट इज़ रखेंगे अभी, और देखते चलिए जिस तरह से n equals to one to infinite है, इसके फैक्टर्स करेंगे two n two n minus one. तो अगर इसको two n two n minus one में लिखता हूँ तो काउंटर बैलेंसिंग के लिए मुझे नंबर चाहिए होंगे। थोड़ा सा इधर यहाँ पे देख लें एक बार, तो ये four n square minus two n दे रहा है, तो ये दे रहा है four n square minus two n, तो यहाँ पे प्लस एट एन करना पड़ेगा फिर मुझे, ठीक है ना। तो मैं स्ट्रेट फॉरवर्ड कर देता हूँ इसको, two n two n minus one, तो फोर एन स्क्वायर बन गया, इसने माइनस टू एन ले लिए, तो यहाँ प्लस सिक्स एन आने चाहिए, तो हमें लिखेंगे, हम यहाँ लिखेंगे एट एन प्लस एट को रहने दो, कोई दिक्कत नहीं है। और आ जाइए यहाँ पे, ऐसा क्यों किया गया, क्योंकि अब हम इस फैक्टोरियल के साथ में उसको सेपरेट करने वाले हैं और उसके बाद उसकी वैल्यू प्लेस करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे आप आइए one by two n summation n equals to one to infinite जाएगा, तो ये देगा two n two n minus one, दोनों कट जाएंगे, टू एन माइनस टू बचेगा, तो यहाँ से बचेगा टू एन माइनस टू का फैक्टोरियल, ठीक है। अब सेकंड फिर सेपरेट कर देते हैं, तो ये वाला जो इससे कट होगा फोर जाएगा, तो फोर को हम बाहर रखें, चलिए जैसा है वैसा लिखते जाते हैं फटाफट। So n equals to one to infinite और एट एन है, तो यहाँ से टू एन एक कट जाएगा, तो देगा टू एन माइनस वन का फैक्टोरियल, राइट। जैसे इसके साथ में सेपरेट किया, फोर था, फोर टाइम्स था और टू एन को लिखा, टू एन कट हो गया तो टू एन माइनस वन का फैक्टोरियल, ठीक है। और फिर मैं लिख दूं यहाँ पे, यहाँ टू है डिवाइड में, यहाँ एट है तो फोर बाहर आना है, ठीक है ना, तो फोर बाहर आएगा। Summation of n equals to one to infinite and this is one by two n का स्ट्रेट फॉरवर्ड फैक्टोरियल। अब हम इनकी हमें वैल्यूज़ रखनी है गाइस, वैल्यूज़ रखनी है, तो पहले हम इसको जल्दी से यहाँ लिख लें और ये देखें कि इन वैल्यूज़ को हम कैसे इवेल्युएट कर पाएंगे। जो समीशन था हमारा one by two summation of n equals to one to infinite जाएगा और इसकी मुझे वैल्यू चाहिए होगी two n minus two factorial की वैल्यू चाहिए मुझे, प्लस इसको और थोड़ा क्लियर कर देते हैं, यहाँ से टू लिख देते हैं, summation of n equals to one to infinite, ठीक है, और ये देगा टू एन माइनस वन का फैक्टोरियल, ठीक है, और यहाँ था फोर प्लस का आगे, तो प्लस फोर आगे है, plus four times summation of n equals to one to infinite लिख के वन अपॉन टू एन का फैक्टोरियल, इसको ये हम इस तरह से लिख देते हैं। और अब हम वैल्यूज़ को लिखते हैं, हमें ज़रूरत पड़ेगी एक्सपोनेंशियल सीरीज़ की, तो एक्सपोनेंशियल सीरीज़ किस तरह से जाती है, e to the power x जाती है one plus x plus x square by factorial two, x cube by factorial three plus इस तरह से सीरीज जाएगी। इसको आप लिखें x की जगह वन रिप्लेस कर दीजिए, ठीक है ना, तो e की वैल्यू आ जाएगी one plus one plus one upon factorial two plus one upon factorial three plus one upon factorial four, और ये बन गया इनफाइनाइट तक इसका एक्सपेंशन। अगर x की जगह माइनस वन प्लेस करेंगे तो वो वैल्यू बनेगी आपकी वन बाई ई की, ठीक है ना, e to the power minus one की बनेगी, तो उसको वन बाई ई लिख रहा हूँ मैं। अब यहाँ पे x की जगह माइनस वन है तो वन माइनस वन आएगा, ये तो पॉजिटिव खुलने वाला है और ये नेगेटिव खुलेगा, माइनस वन का क्यूब है, और फिर plus one upon factorial four आएगा, minus one upon factorial five आएगा, ठीक है। जब टू एन माइनस वन और two n two n minus two वगैरह की चीज़ें इस तरह के फैक्टोरियल आते हैं तो यहाँ पे हमें एक बार इन दोनों इक्वेशंस को एक बार ऐड करना है, एक बार सब्ट्रैक्ट करना है। तो ये जल्दी से हम काम कर लेते हैं। E plus one by e लिखेंगे तो e plus one by e add होगा तो ये टू देगा, ये कट जाएगा, है ना, तो ये चीज़ टू टाइम्स आ गई। और देखिए ये भी डबल आएगा, ये डबल आएगा, तो ई वन वाले टर्म्स जुड़ जाएंगे, ऑड वाले कैंसिल हो जाएंगे। तो क्यों नहीं टू टाइम्स लिख दिया जाए, टू टाइम्स, क्योंकि ये वन और वन टू हुआ था, वन कॉमन आया, ये कट गया था, और इसमें से भी आएगा one upon two factorial, one upon four factorial, one upon six factorial और इनफाइनाइट तक।
क्लियर है। इसके बाद में हम इसको सब्ट्रैक्ट करेंगे, इक्वेशन वन माइनस इक्वेशन टू करेंगे तो ये देगा आपको e minus one by e, उसकी वैल्यू निकालते हैं तो ये कट जाएगा और सब्ट्रैक्ट कर रहे हैं तो ये जुड़ेगा, ठीक है ना। तो यहाँ इस बार टू टाइम्स देगा, यहाँ पे वन क्रिएट होगा और जब हम सब्ट्रैक्ट कर रहे हैं तो ये कटेंगी, ये टर्म्स ऐड होएगी, one plus one upon three factorial, five factorial, one by seven factorial, ये सब आ जाएगा, ठीक है। अब बस मेरा सारा काम हो चुका है, अब सिंपली वैल्यूज़ ही प्लेस करनी है। जब हमने ई निकाल लिया तो e plus one by e निकाल चुके हैं, e plus one by e की वैल्यू आ गई हमारे पास two times of one plus one by two factorial plus one by four factorial, one by six factorial, ठीक है। और दूसरी आ गई हमारे पास में e minus one by e की वैल्यू, और e minus one by e की वैल्यू मिल चुकी है मेरे पास में टू वन प्लस, यहाँ पे ऑड वाले फैक्टोरियल हैं one upon three factorial, five factorial, और इस तरह से सारी वैल्यूज आ गई, ठीक है। अब एक काम करो फटाफट कि इसको जब हम ओपन करेंगे, मैंने ऐसा क्यों कहा कि जब ओपन करेंगे तो n की वैल्यू वन टू थ्री फोर पुट करेंगे तो वैल्यूज़ देखिए किस तरह से ये वाला देने वाला है। वन बाई टू की बात करें, वन बाई टू के साथ में ये देगा एन वन पुट करेंगे, एन वन पुट करेंगे तो two minus two factorial zero आ जाएगा, one up factorial n one put करें, एन वन पुट करें तो two minus two factorial zero one होता है, ठीक है। प्लस फिर हम सेकंड लेंगे, एन टू पुट करेंगे तो four minus two factorial two आएगा, वन अपॉन टू फैक्टोरियल, तो मतलब यहाँ पे ई वन वाले आने वाले हैं, तो क्यों नहीं उसकी वैल्यू को हम स्ट्रेट फॉरवर्ड लिखते जाएं वन बाई टू करके, वन बाई टू करके ये जो नंबर था one plus one by two factorial four factorial वाला, ये यहाँ पे प्लेस होना है, तो ये आएगा आपका स्ट्रेट फॉरवर्ड वैल्यू रख रहा हूँ मैं इसमें e plus one by e और ये डिवाइड करेगा बाई टू। देखिए ये एक काम हुआ मेरा पूरा। अब हम आते हैं इस पर टू टाइम्स, टू टाइम्स यहाँ पे आते हैं, ये ऑड वाला देगा, क्लियर है बात। जैसे एन वन पुट करोगे तो टू माइनस वन आएगा वन फैक्टोरियल, फिर टू पुट करोगे फोर माइनस वन थ्री आएगा वन अपॉइंट थ्री फैक्टोरियल, तो ये वाली वैल्यू आएगी गाइज यहाँ पे। तो टू टाइम्स ऑफ और टू टाइम्स ऑफ करना था और ये वैल्यू रखनी थी, तो ये वैल्यू बन रही है यहाँ पे e minus one by e by two, ठीक है। अब आ जाएं plus four times, four times, और इस वैल्यू को थोड़ा सा ओपन करके देखें, एन वन पुट करेंगे तो आएगा हमारे पास में One upon two factorial plus n two put करेंगे तो आएगा four factorial, four factorial plus six factorial, यहाँ से चालू हो जाएंगे। तो ये वैल्यू एक्चुअल में ये वाली है, ये वाली है, इसमें से ये जो नंबर है ये पहले डिवाइड होगा और वन भी उधर जाएगा, ठीक है। तो e plus one by e होगा, e plus one by e divided by two और minus one guys, minus one, minus one, ये इसकी वैल्यू लिखनी पड़ेगी यहाँ पे। One upon two, two n का जो फैक्टोरियल है वो ओपन होके ये आएगा, फोर पहले से ही था, ठीक है। अब मैं यहाँ पे इस सवाल को यहाँ छोड़ता हूँ, सारा काम लगभग हो चुका कंप्लीट कि हमारे पास में e है, वन बाई ई है और सेम फॉर्मेट में यहाँ पे इसकी वैल्यूज़ है, ठीक है ना। तो अगर हम इसको आप पूरी वैल्यूज़ को ऐड करेंगे तो इसमें आंसर मिलेगा आपको बी ऑप्शन। ये सब आप सिंपली ऐड कर लेंगे, ध्यान रखेंगे ई को ई के फॉर्म में लिखा रहने देंगे, वन अपॉन ई को वन बाई ई के फॉर्म में लिखा रहने देंगे। रीज़न क्योंकि जो ऑप्शन दिए रहते हैं उसकी तरफ भी ध्यान दे दो कि वो किस तरह से लिख रहा है, तो वो जिस फॉर्मेट में लिख रहा है वैसे ही हम हमारी कैलकुलेशन को भी बनाएंगे। तो इस तरह से यहाँ पे आ जाएगा आपका बी ऑप्शन।